आज हम बात करेंगे एक ऐसी खास तिथि के बारे में जिसका हिंदू धर्म में विशेष महत्व है, देवउठनी एकादशी। यह दिन कुछ खास है क्योंकि अगर इस दिन तुलसी के पौधे में एक खास चीज बांधी जाए तो आपके घर में धन धान्य की कोई कमी नहीं रहेगी। तुलसी का पौधा इस चीज के बिना अधूरा माना जाता है। संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखना ना भूलें। अब बात करते हैं देवउठनी एकादशी के समय की। इस दिन को खास माना जाता है क्योंकि इसे मिनी दिवाली भी कहा जाता है और यह दिवाली के ठीक 11 दिन बाद आती है। 12 नवंबर को मनाई जाने वाली इस ekadashi से शादियों का मौसम भी शुरू होता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भगवान विष्णु इस दिन चार महीने के विश्राम के बाद अपनी नींद से जागते हैं और इसीलिए इसे देवउठनी एकादशी कहा जाता है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा का महत्व बहुत बढ़ जाता है। ekadashi की तिथि 11 नवंबर की शाम छह बजकर चार मिनट से शुरू होगी और 12 नवंबर को शाम चार बजकर चार मिनट पर समाप्त होगी। अब जानते हैं कि इस दिन तुलसी के पौधे में क्या चीज बांधने से धन में हजार गुना वृद्धि होती है। भक्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें ताकि मां लक्ष्मी का आशीर्वाद सदा आप पर बना रहे। भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं तुलसी की पूजा की थी और इसके महत्व के बारे में बताया था। तुलसी का पौधा हर हिंदू घर में होता है, लेकिन तुलसी से जुड़े कई नियम हैं जिनका पालन आवश्यक है, जैसे कि तुलसी की पूजा, उसे जल अर्पित करना और उसके पास विशेष वस्तुएं रखना। यदि आप देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी के नीचे यह चीज बांधते हैं तो मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके घर पर सदा बना रहता है। भक्तों, तुलसी का पौधा परिवार के हर सदस्य के लिए लाभकारी होता है। पुराणों के अनुसार तुलसी में देवी लक्ष्मी का वास होता है और नियमित पूजा से लाभ मिलता है। लेकिन अगर आप देवउठनी एकादशी पर तुलसी के नीचे यह चीज बांधते हैं तो तुलसी का फल कई गुना अधिक होता है, क्योंकि इसी चीज के बिना तुलसी को अधूरा माना गया है। इसलिए शास्त्रों में तुलसी का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। भक्तों, भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के कई देशों में तुलसी को अत्यंत गुणकारी पौधा माना गया है। इसमें अनेक औषधीय गुण होने के साथ इसका आध्यात्मिक महत्व भी बहुत गहरा है। हर धार्मिक अनुष्ठान में तुलसी का उपयोग अवश्य किया जाता है। विष्णु पुराण में तुलसी को भगवान विष्णु की पत्नी माना गया है, इसलिए तुलसी को जगत जननी का स्थान मिला है। तुलसी को सभी देवी देवताओं से विशेष वरदान प्राप्त है, जिससे इसके पत्तों में अमृत के गुण माने जाते हैं। जिस स्थान पर तुलसी का पौधा होता है वहां ब्रह्मा, विष्णु और महेश यानी त्रिदेव का वास माना जाता है। तुलसी की पूजा करने से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं, जैसे सूर्य के उदय होते ही अंधकार मिट जाता है।
शास्त्रों के अनुसार जिन घरों में तुलसी का पौधा हरा भरा रहता है, वहां सुख, शांति और समृद्धि बनी रहती है। भगवान विष्णु की पूजा में तुलसी के पत्तों का विशेष महत्व है, क्योंकि तुलसी पत्र के बिना वे किसी भी भोग को स्वीकार नहीं करते। इसलिए हर घर में तुलसी का पौधा अवश्य होना चाहिए। अगर आपके घर में तुलसी है तो तुलसी माता को चुनरी अवश्य चढ़ाएं। अक्सर लोग तुलसी का पौधा तो लगाते हैं, पर तुलसी माता को चुनरी नहीं चढ़ाते, जिससे उन्हें इसका पूर्ण शुभ फल नहीं मिलता। ध्यान रखें कि तुलसी का पौधा चुनरी के बिना अधूरा माना जाता है। तुलसी केवल एक पौधा नहीं है, बल्कि वह देवी और विष्णु की पत्नी है, जिन्हें हम माता मानते हैं। चुनरी चढ़ाने से पति पत्नी में प्रेम और विश्वास बढ़ता है और घर की महिलाएं सदा सौभाग्यशाली रहती हैं। तुलसी को चुनरी चढ़ाते समय यह ध्यान रखें कि तुलसी पर लाल रंग की चुनरी ही चढ़ाएं। लाल रंग का संबंध मंगल ग्रह से होता है और तुलसी का बुध ग्रह से संबंध होता है। बुध के अनुकूल शुक्र और शनि ग्रह माने जाते हैं, इसलिए तुलसी पर लाल रंग की चुनरी चढ़ाना शुभ होता है। तुलसी पर पुरानी या फटी चुनरी नहीं चढ़ानी चाहिए, क्योंकि यह अशुभ माना जाता है। तुलसी पर नई चुनरी बांधनी चाहिए और इसके लिए देवउठनी एकादशी का दिन सर्वोत्तम होता है। किसी भी ekadashi या विशेष रूप से देवउठनी एकादशी के दिन नई चुनरी लाकर तुलसी पर बांध दें, जिससे आपको कई गुना अधिक फल प्राप्त होगा। तुलसी को बिना चुनरी के कभी भी नहीं रखना चाहिए। यदि चुनरी पुरानी हो जाए तो उसे ekadashi या देवउठनी एकादशी के दिन ही बदलना चाहिए। भक्तों, तुलसी का विवाह भी जरूर करना चाहिए, क्योंकि इससे सभी दुखों का अंत होता है और सांसारिक जीवन सुखमय हो जाता है। कुछ लोग अनजाने में तुलसी के पास ऐसी चीजें रख देते हैं जिससे तुलसी का अपमान होता है। तुलसी का पौधा बहुत संवेदनशील होता है, इसलिए इसकी देखभाल ठीक से करनी चाहिए ताकि शुभ फल मिले। तुलसी के पास आपको अपने मुंह से अपशब्द नहीं बोलने चाहिए। तुलसी के पास भूल से भी जूते चप्पल या झाड़ू पोछा नहीं रखना चाहिए, क्योंकि इसे पाप माना जाता है। जहां तुलसी का पौधा होता है वहां थूकना भी घोर अनर्थ माना जाता है। तुलसी के पास जल से भरा हुआ पात्र भी नहीं रखना चाहिए। दीपक जलाने के बाद उसे वहीं से हटा देना चाहिए, क्योंकि तुलसी के नीचे बुझा हुआ दीपक अशुभ माना जाता है। तुलसी के पौधे के पास हमेशा स्वच्छता का ध्यान रखें। नियमित रूप से उसकी सफाई करें। तुलसी के पौधे में शिव जी और गणेश जी की प्रतिमा नहीं रखनी चाहिए। इसके गमले में अन्य पौधे लगाना भी अशुभ होता है। तुलसी के पौधे के पास कपड़े भी नहीं रखने चाहिए, ताकि गंदा पानी तुलसी के पौधे पर न गिरे।
ध्यान रखें, तुलसी की पत्तियां नाखून से नहीं तोड़नी चाहिए, क्योंकि इससे तुलसी का अपमान होता है। अगर तुलसी के पत्ते सूख कर गिर जाएं तो उन्हें कचरे में नहीं फेंकना चाहिए, बल्कि उन्हें तुलसी की मिट्टी में ही दबा देना चाहिए। रविवार के दिन तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए और रविवार को तुलसी को जल भी नहीं चढ़ाना चाहिए। बाकी दिनों में नियमित रूप से तुलसी को जल चढ़ाएं और शाम को दीपक जलाएं। महिलाएं स्नान के बाद खुले बालों से तुलसी को जल देती है, जो कि गलत है। महिलाओं को हमेशा बाल बांधकर और माथे पर सिंदूर लगाकर ही तुलसी में जल देना चाहिए, जिससे तुलसी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। जब घर में तुलसी का पौधा लगाएं तो ध्यान रखें कि गंदी मिट्टी का उपयोग न करें। तुलसी के लिए शमशान या गंदे स्थान की मिट्टी का उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे तुलसी कमजोर हो जाती है। तुलसी का पौधा कभी गंदे स्थान जैसे नाली या बाथरूम के पास नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि गंदा पानी पौधे पर गिर सकता है, जो अशुभ माना जाता है। घर में तुलसी का पौधा कभी सूखना नहीं चाहिए, क्योंकि शास्त्रों में माना जाता है कि यदि तुलसी का पौधा सूख जाए तो यह मृत्यु का संकेत होता है। सूखी हुई तुलसी में मां लक्ष्मी का वास नहीं होता। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर तुलसी का पौधा सूख जाए तो यह आने वाली किसी दुर्घटना का संकेत हो सकता है। इसलिए तुलसी का अच्छे से ख्याल रखना चाहिए। उसे रोजाना जल देना और हरा भरा रखना चाहिए। तुलसी में कभी भी कोई केमिकल नहीं डालना चाहिए। खाद्य पदार्थ और गोबर का ही उपयोग करना चाहिए। साथ ही यह ध्यान रखें कि तुलसी में मकड़ी के जाले या कीड़े नहीं लगने चाहिए, क्योंकि ऐसे स्थान पर लक्ष्मी मां वास नहीं करती। शास्त्रों के अनुसार मासिक धर्म के दौरान महिलाओं को तुलसी के पौधे में जल नहीं डालना चाहिए और न ही तुलसी को स्पर्श करना चाहिए। तुलसी को बिना स्नान किए जल देना भी गलत है। पैर में चप्पल पहनकर तुलसी को जल देना भी नहीं चाहिए। जल देते समय ध्यान रखें कि जल आपके पैरों पर न पड़े, इससे तुलसी का अपमान होता है। श्री कृष्ण कहते हैं कि नित्य तुलसी के दर्शन से मनुष्य को स्वर्ग की प्राप्ति होती है और तुलसी पत्र के सेवन से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। तुलसी का पौधा हमेशा घर के सामने लगाना चाहिए। इसे पूर्व या उत्तर दिशा में लगाना सबसे शुभ होता है। अगर तुलसी के गमले में अन्य पौधे उग आते हैं तो उन्हें हटा देना चाहिए। अगर तुलसी के पौधे में अन्य तुलसी उगते हैं तो उन्हें दान में दे देना चाहिए। यह माना जाता है कि जब घर में एक से अधिक तुलसी के पौधे उगते हैं तो घर में लक्ष्मी का आगमन होता है। तुलसी के पास कभी कांटेदार पौधे नहीं रखने चाहिए, क्योंकि इससे तुलसी सूख जाती है। मरुस्थली पौधों को तुलसी के पास रखना अशुभ होता है, क्योंकि ये नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न करते हैं।
शास्त्रों में कहा गया है कि अगर पौधे में हरी भरी कलियां न हों और उनके स्थान पर कांटे निकलते हों तो उन्हें तुलसी के पास न रखें। नागफनी का पौधा तुलसी के पास रखना बहुत गलत है, क्योंकि यह तुलसी की सकारात्मक ऊर्जा को नष्ट कर देता है। हालांकि केले के पौधे का तुलसी के पास विशेष महत्व है। अगर आप देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी के पास केले का पौधा लगाते हैं तो घर में सुख और समृद्धि आती है। तुलसी के गमले में शालिग्राम रखना भी बहुत लाभकारी होता है। शालिग्राम भगवान विष्णु का निराकार रूप होता है और इसे तुलसी के गमले में रखने से घर से नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है। शालिग्राम की पूजा से घर में लक्ष्मी का वास होता है और कभी धन की कमी नहीं होती। शास्त्रों में कहा गया है कि जिस घर में शालिग्राम का वास होता है वह स्थान तीर्थ की तरह पवित्र माना जाता है। शालिग्राम की प्रतिदिन श्रद्धापूर्वक पूजा करने से न केवल भौतिक सुख प्राप्त होते हैं, बल्कि इससे हमारे सभी जन्मों के पाप भी नष्ट हो जाते हैं। यह एक ऐसा पूजनीय स्वरूप है जो हमारे जीवन में सकारात्मक ऊर्जा और आशीर्वाद का संचार करता है। याद रखें, तुलसी का पौधा केवल लाभ या किसी लालच में आकर न लगाएं। यदि आप तुलसी का पौधा लगाते हैं तो उसकी पूजा का नियम भी पूरी भक्ति से निभाना अत्यंत आवश्यक है। नियमों का पालन न कर पाना तुलसी के प्रति अनादर की भावना को जन्म देता है, जो हमें नकारात्मक परिणामों की ओर ले जा सकता है। इसलिए यदि आप तुलसी की पूजा नहीं कर सकते तो उसका अनादर करने से बचें। प्यारे भक्तों, इसी भक्ति भाव के साथ आप अपने तुलसी के पौधे की सही देखभाल कर सकते हैं। सच्चे मन से उसकी पूजा करें और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि लेकर आए। यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो ऐसे ही और भी अनमोल ज्ञान प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं ताकि वे भी इसका लाभ उठा सकें। कमेंट में जय तुलसी माता लिखकर अपनी श्रद्धा प्रकट करें। आपके एक शेयर से किसी और के जीवन में भी खुशियां आ सकती हैं। धन्यवाद।